नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं zomato लिमिटेड के बारे में, जो कि एक अच्छा स्टॉक है दोस्तों। और आज की तारीख में बात करते हैं तो काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है, लगभग नब्बे रुपये साठ पैंसठ पैसे के आसपास है दोस्तों। तो यहीं पर हम बात करने वाले हैं zomato कंपनी के बारे में, क्या इसका स्टॉक आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर हम एक साल का परफॉर्मेंस देखते हैं तो आपको लगभग 28 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिलती है। तो दोस्तों जिन लोगों के पास ऑलरेडी पहले से zomato का स्टॉक है, तो जिन्होंने अगर 150-60 के लेवल पर बाय किया है तो उनको तो अभी फ़िलहाल लॉस देखने को मिल रहा होगा। और कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो इस कंपनी में बाय करने की सोच रहे हैं, तो मेरा ये मानना है कि आपको इस कंपनी में बाय ज़रूर करना चाहिए दोस्तों। इस कंपनी में भी आपको होल्डिंग करनी चाहिए, उसकी कुछ वजह है, तो वो वजह मैं आपको बताना चाहता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे zomato लिमिटेड, अगर कैपिटल की बात करते हैं तो इकहत्तर हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की काफ़ी मतलब ठीक ठाक कंपनी है, इकहत्तर हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए मार्केट कैपिटल है। आर ओ सी ई तो माइनस इलेवन परसेंट से ज़्यादा की है, R O E minus twelve percent से ज़्यादा की है। फेस वैल्यू आपको एक रुपया निकल कर आता है दोस्तों। हालांकि माइनस है, प्रॉफिट अभी यहाँ पर इन्वेस्टर्स को देखने को नहीं मिले हैं, पर यहाँ पर कुछ वजह है दोस्तों जिस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ इस कंपनी में आपको निवेश जरूर करना चाहिए। वो भी कहाँ पर निवेश करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, देखिए 23 कंट्रीज, ठीक है, 23 कंट्रीज में इन लोगों का बिजनेस है। तो ऐसा नहीं है कि इंडिया में बिजनेस है, ऑल वर्ल्ड बिजनेस है दोस्तों। एक लाख इकतीस हज़ार दो सौ तैंतीस एक्टिव फूड डिलीवरी हैं। तो दोस्तों इनकी जो एक्टिव फूड डिलीवरी हैं एक लाख इकतीस हज़ार दो सौ तैंतीस हैं। और वहीं बात करते हैं रेस्टोरेंट की, तो एक लाख इकसठ हज़ार छः सौ सैंतीस एक्टिव डिलीवरी पार्टनरशिप है इनकी रेस्टोरेंट वालों के साथ। तो अगर मंथली फूड ऑर्डर की बात करते हैं तो 10.7 मिलियन कस्टमर दोस्तों इनके हैं जहां पर ये फूड की डिलीवरी करते हैं मंथली। और मंथली दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं एक लाख इकसठ हज़ार छः सौ सैंतीस इनकी डिलीवरी भी होती है, तो डिलीवरी भी काफ़ी ज़्यादा है। और उसी के आधार पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि zomato कंपनी जो आज की तारीख में दोस्तों इसका जो स्टॉक प्राइस देखने को मिल रहा है नीचे, तो वो बहुत ही जल्द दोस्तों ऊपर देखने को मिलेगा। और हो सकता है कि कुछ ही दिन में आपको देखिए ट्रिपल अंक के साथ तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, यानी कि 100 तो ये क्रॉस करना ही करना है, पर ये 100 से ऊपर भी जा सकता है, उसकी भी मैं वजह बताने वाला हूं दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट की। तो क्वार्टरली अगर रिजल्ट देखेंगे तो फिलहाल तो इस कंपनी को आपको लॉस देखने को मिल रहा है, पर दोस्तों ऐसी कंपनी सिर्फ एक यही नहीं है, कितनी ही ऐसी कंपनी है शेयर मार्केट में जो पहले कई क्वार्टर तक लॉस जिन कंपनी ने बुक किया, उसके बाद उन कंपनी में अच्छे खासे परफॉर्मेंस देखने को मिले। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इन्वेस्टर्स की, तो यहाँ पर आप देखिए जो फॉरेन निवेशक हैं F I I S eleven percent से ज़्यादा हैं। तो आप देख सकते हैं कि 11 परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है, किसी वजह से तो होगी, इतनी बड़ी होल्डिंग है दोस्तों। अगर हम बात करते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, ठीक है, उनकी भी फोर परसेंट से ज़्यादा की है, तो किसी वजह से तो होगी दोस्तों। पब्लिक सेक्टर की बात करते हैं तो लगभग 81 परसेंट से ज़्यादा की है और अदर में भी दोस्तों आपको 2.97 परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल जाती है। तो होल्डिंग ज़बरदस्त है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस कंपनी की कि इसको बाय कहाँ करना है। तो दोस्तों अगर आपको ये नब्बे रुपये का प्राइस मिल रहा है zomato के अंदर, नब्बे रुपये के टारगेट पर जरूर बाय करना चाहिए। देखिए मार्केट में करेक्शन है, काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये आपके लिए एक लकी पॉइंट है जहाँ पर आप सौ रुपये से कम में zomato का स्टॉक खरीद सकते हैं। zomato कंपनी शानदार कंपनी है, बिजनेस शानदार है दोस्तों, ऑल ओवर वर्ल्ड इनका बिजनेस है, मैंने आपको डिटेल बताई। और अगर सौ से कम है तो ये बुरी कंपनी नहीं है दोस्तों। यहाँ से ये हंड्रेड का आंकड़ा तो जैसे ही मार्केट में गिरावट कम होती है तो एक दो दिन के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा। ज़बरदस्त कंपनी है। अगर यहाँ पर आप इसको बाय करते हैं नब्बे रुपये के आसपास में तो दोस्तों आपको प्रॉफिट ही देखने को मिलेगा, यहाँ पर लॉस नहीं मिलेगा। बिजनेस अच्छा है, खाने की, खाने से रिलेटेड बिजनेस है दोस्तों, आपको पता है होम डिलीवरी, फूड डिलीवरी, ये वाला जो बिजनेस है, तो अगर अस्सी नब्बे रुपये के आसपास में आप बाय करते हैं तो आपको लॉस देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। फिर भी आप अपने द्वारा स्टडी करें और आपको लगता है कि इस कंपनी में निवेश करना चाहिए तभी आपको निवेश करना चाहिए। पर मेरा मानना है कि नब्बे रुपये के टारगेट में अगर बाय कर रहे हैं इस कंपनी में तो एक अच्छा संकेत हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.